एक और सीट जिसके बारे में कुछ कह पाना बड़ा मुश्किल हो रहा है और कहा जा रहा है कि क्या ये सीट फंस गई है, वो है अलीगढ़। और मैं इसीलिए अलीगढ़ का जिक्र करना चाह रहा हूँ कि 2017 यानी पिछले मेयर चुनाव में अलीगढ़ में बीजेपी हार गई थी। जी हाँ, आपने ठीक सुना, बीएसपी यहाँ से जीत गई थी। और ये वो समय था जब 2017 में बीजेपी अपनी पॉपुलैरिटी के टॉप पर थी, तब भी यहाँ बीएसपी जीत गई थी। इस बार यहाँ एक ऐसे व्यक्ति को टिकट मिला जिसको लेकर के बहुत सारे लोग शुरुआत में नाराज़ थे। उनको न, उनके परिवार को नगर सेठ कहा जाता है, बड़े कारोबारी हैं। ये जो हल्दीराम मिठाई की कंपनी है, ब्रांड है बहुत बड़ा, उसके रिश्तेदार हैं, उनका नाम है प्रशांत सिंघल। और प्रशांत सिंघल को बताया जाता है कि पार्टी के एक बड़े नेता के आशीर्वाद से उनको टिकट मिल गया। कई सारे लोग टिकट के दावेदार थे। कहा जा रहा है कि बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष जो हैं भूपेंद्र चौधरी, उनकी मदद मिली उनको। यहाँ समाजवादी पार्टी ने अपने पूर्व विधायक ज़मीरुल्लाह को ही चुनावी मैदान में उतार दिया। बीएसपी से सलमान शाहिद, जो पहले समाजवादी पार्टी में थे, टिकट नहीं मिला तो बीएसपी में चले आए और वहाँ से वो चुनाव लड़ रहे हैं। यहाँ बीजेपी के अंतरकलह की वजह से और साथ ही क्या हुआ कि जो बीजेपी के बागी उम्मीदवार सब खड़े हो गए, तो उसके खिलाफ क्या हुआ ना कि बीजेपी के जो समर्थक हैं, वोटर हैं, उनमें थोड़ी सी निराशा हो गई थी। उस वजह से लोग पूछ रहे थे कि अलीगढ़ की सीट क्या फंस गई है, लेकिन ये कहा जा रहा है मतदान के बाद कि यहाँ भी बीजेपी को बढ़त है। अब चलिए कानपुर, बीजेपी का गढ़ तो ये भी है, लेकिन भाई साहब एक बात बता दूं आपको, जो लोग मुझे आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं, कि यहाँ भी टिकट को लेकर बड़ी मारामारी हुई। यहाँ प्रमीला पांडे पहले मेयर थी, फिर उन्हीं को टिकट मिल गया। यहाँ के एक नेता हैं, सांसद हैं, सत्यदेव पचौरी कानपुर के, वो अपने परिवार की नीतू सिंह के लिए टिकट चाहते थे। संघ परिवार से जुड़ी हुई हैं वो, उनकी बेटी हैं, उनके लिए टिकट चाह रहे थे, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। समाजवादी पार्टी ने अमिताभ वाजपेयी, जो कि समाजवादी पार्टी के विधायक हैं, उनकी पत्नी वंदना वाजपेयी को टिकट दे दिया। कांग्रेस की तरफ से पत्रकार रहे हमारी बिरादरी के ही विकास अवस्थी की पत्नी आशनी अवस्थी चुनाव लड़ रही हैं। बीजेपी को शुरुआत में दिक्कत ये हुई कि पार्टी के अंदर कलह बहुत था, झगड़ा बहुत था, आपस में एक दूसरे के खिलाफ मचे हुए थे, क्योंकि टिकट तो एक को मिलेगा, जो बाकी लोग थे वो उसकी टांग काटने में लगे हुए थे पीछे से। तो ये शुरुआत में खूब हुआ, धीरे धीरे बड़े बड़े नेता गए, वहाँ हालात को संभाला गया। यहाँ अखिलेश यादव ने भी जमकर चुनाव प्रचार किया, डिम्पल यादव ने रोड शो किया। उसके बाद क्या हुआ कि अब जो जानकारी मिल रही है कि कांग्रेस जो शुरू में गेम में नहीं थी, आप याद करिए यहाँ से कांग्रेस के भी लोग जीतते रहे। श्री प्रकाश जायसवाल जो केंद्रीय गृह राज्य मंत्री थे, उनका गढ़ था ये। ये बताया जा रहा है कि आशनी अवस्थी को भी मुस्लिम बिरादरी का वोट मिल मिल गया मतदान के, के बाद जो कहा जा रहा। उसके पीछे ये वजह कही जा रही है कि यहाँ से समाजवादी पार्टी के एक विधायक हैं इरफान सोलंकी, जो अभी जेल में है। ये अंदर खाने लोगों में, मुस्लिम समाज में कुछ लोगों में ये बात बैठी, ये बात फैलाई गई या कैसे हुआ ये मैं नहीं जानता कि अमिताभ ये जो इरफान सोलंकी जेल गए हैं ना, उसमें अमिताभ वाजपेयी का भी हाथ है। ये बात फैलाई गई या कैसे आई, पर इसका असर हुआ और मुस्लिम वोटर जो है कुछ कांग्रेस में भी शिफ्ट कर गए। इसका फ़ायदा किसको मिलेगा? अगर वोटों का बंटवारा होगा तो बीजेपी को मिलेगा। प्रमिला पांडे पिछले बार एक लाख वोटों से करीब जीती थी, इस बार वोट का अंतर तो बहुत कम होगा, लेकिन लोग बता रहे हैं निकल जाएंगी। तो ये कहानी थी कानपुर की। तो कानपुर से भी बीजेपी की जीत लग रही है। गोरखपुर में कोई मुकाबला नहीं, Yogi Adityanath का गृह क्षेत्र है, ये भी बीजेपी का गढ़ रहा है। योगी जी खुद यहाँ वोट डालने गए थे निकाय चुनाव में। यहाँ से जो मेयर का उम्मीदवार हैं मंगलेश श्रीवास्तव, इस बार नया चेहरा दिया गया। समाजवादी पार्टी ने ये भोजपुरी फिल्मों की एक्ट्रेस हैं काजल निषाद, जो पहले कांग्रेस से भी विधानसभा का चुनाव लड़ी, हार गई। इस इलाके में निषाद का ठीक ठाक वोटर है और मुसलमान। समाजवादी पार्टी ने ये गणित लगाया कि यादव, निषाद और मुस्लिम समाज मिलके हमारा भला कर देंगे। पर यहाँ सबसे बड़े जो फैक्टर हैं वो Yogi Adityanath हैं और वही फैक्टर चलेगा ऐसा कहा जा रहा है। अब चलते हैं झांसी की तरफ। झांसी में भी बताया जा रहा है कि बीजेपी बढ़त की ओर है। बीजेपी के उम्मीदवार हैं बिहारी लाल आर्य, समाजवादी पार्टी से हैं सतीश जतारिया। पहले यहाँ रघुवीर चौधरी को समाजवादी पार्टी ने टिकट दिया था, लेकिन उनका टिकट कट गया, उनकी जगह आ गए सतीश जतारिया, जो पहले एमएलए रहे हैं, विधायक रहे हैं। बीएसपी से भगवान दास फुले। अब देखिए ये तीनों उम्मीदवार कोरी बिरादरी के हैं। यहाँ कहा जा रहा है कि समाजवादी पार्टी के जो उम्मीदवार हैं सतीश जतारिया उतनी मजबूती से नहीं लड़े और इसीलिए वोटों के बंटवारे विपक्ष में तमाम वजहों की वजह से यहाँ झांसी में बीजेपी की जीत तय मानी जा रही है। अब हम आपको लेकर चलते हैं गाजियाबाद। गाजियाबाद जैसे लखनऊ वैसे गाजियाबाद बीजेपी का गढ़ है भाई साहब। तो यहाँ क्या होगा, टिकट मिल जाए तो समझिए आप मेयर बन गए, और यही हो रहा है सुनीता दयाल बीजेपी के लिए। पूनम यादव समाजवादी पार्टी से हैं, जानकी बिष्ट आम आदमी पार्टी से हैं, पुष्पा रावत कांग्रेस से हैं, निशारा खान बीएसपी से हैं, लेकिन यहाँ कमल का खिलना तय माना जा रहा है। आगरा के लिए कहा जा रहा है कि यहाँ पर मुकाबला हुआ और एक दौर है, मुझे याद है कि आगरा को कहते थे कि बीएसपी की पॉलिटिक्स का लैबोरेटरी यानी प्रयोगशाला। यहाँ जाटव और मुसलमान और ईबीसी यानी अति पिछड़ी जातियाँ, जो काशीराम का कॉन्सेप्ट था ना, वो इतना फॉर्मिडेबल कॉम्बिनेशन हुआ करता था। यहाँ बीएसपी हमेशा से मजबूत रही है, जीत भले ही कोई जाए। पिछली बार भी यहाँ से बीजेपी ही जीत गई थी, लेकिन यहाँ लगातार बीएसपी कड़ी टक्कर देती रही है। इस बार यहाँ बीजेपी ने हेमलता दिवाकर उनको आ, टिकट दिया, ये पहले एमएलए रही हुई हैं, और बीएसपी ने यहाँ लता वाल्मीकि को दे दिया। कड़ा मुकाबला हुआ है दोनों के बीच में। लता वाल्मीकि के बारे में ये कहा जा रहा है कि वाल्मीकि साथ में जाटव और मुसलमान, इन तीनों ने मिलकर लता वाल्मीकि को मजबूती दे दी। लेकिन बीजेपी के भी जो वोटर हैं, जो फॉरवर्ड कास्ट हैं, उसके बाद बैकवर्ड कास्ट के लोग हैं, इन सब उनके साथ जुड़े और 34 सालों से यहाँ बीजेपी जीतती रही है। वार्ड यहाँ 100 हैं, लेकिन कड़े मुकाबले के बावजूद जो जानकारी मिल रही है वो ये है कि आगरा से बीजेपी की बढ़त है। जरा मेरठ चलते हैं। आप पूछेंगे मेरठ क्यों चलते हैं भाई, सबका जिक्र हो रहा है, कुछ के बारे में थोड़ा कम जिक्र किया क्योंकि वहाँ ऐसा मुकाबला ही नहीं था, वन साइडेड टाइप का था, तो क्या बताना। मेरठ के बारे में इसीलिए बता रहा हूँ कि पिछली बार बीजेपी मेरठ हार गई थी, अलीगढ़ हारी थी और मेरठ। पिछली बार 16 मेयर के चुनाव हुए थे, इस बार एक और जुड़ गया है, वो है शाहजहांपुर। लौट के आते हैं मेरठ। मेरठ में भी कांटे की टक्कर बताई जा रही थी पहले, मतदान होते होते चीजें बदल गई। अब कैसे बदल गई कि यहाँ आ गया ओवैसी फैक्टर, ओवैसी का पतंग भी यहाँ उड़ गया और ओवैसी के पतंग ने यहाँ बीजेपी की राह आसान कर दी है ना। इंटरेस्टिंग फैक्ट, पहले नहीं लग रहा था मतदान से पहले। यहाँ मेरठ से हरिकांत अहलूवालिया, जो कि पंजाबी बिरादरी के हैं, सिख बिरादरी के, उनको बीजेपी ने टिकट दिया, पहले भी मेयर रह चुके हैं ये। और सीमा प्रधान, समाजवादी पार्टी के विधायक हैं अतुल प्रधान, अखिलेश यादव के बड़े मुंह लगे हैं, सरधना सीट से विधायक चुने गए हैं पहली बार। ये वही सरधना सीट है जहां से संगीत सोम चुने जाते थे। अब की बार आ, अतुल ने हरा दिया संगीत सोम को, तो उनकी पत्नी को टिकट मिल गया। इनकी पत्नी 2015 में मुझे याद है ज़िला पंचायत की अध्यक्ष भी थी, बाद में जब बीजेपी की सरकार बन गई तो उनका खेल खराब हो गया। समाजवादी <clears throat> और यहाँ से बीएसपी ने हशमत अली को टिकट दिया और मोहम्मद अनस हैं एआईएमआईएम यानी ओवैसी की पार्टी के, और यही इन्होंने ही खेल खराब कर दिया सीमा प्रधान, अतुल प्रधान की पत्नी यानी समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार का खेल। यहाँ अखिलेश यादव ने रोड शो भी किया और ये वो इलाका है जहाँ आरएलडी का भी दबदबा है, समाजवादी पार्टी और आरएलडी का गठबंधन है। इसके बावजूद भी समाजवादी पार्टी मजबूती से नहीं लड़ पाई। उसके पीछे पतंग की उड़ान, ओवैसी की पार्टी के कैंडिडेट की उड़ान भी कही जा रही है। पर घर का झगड़ा समाजवादी पार्टी का वो भी इफेक्ट कर रहा है। मुझे जो पता लगा है कि जो समाजवादी पार्टी के विधायक हैं रफ़ीक अंसारी, वो भी अपनी पत्नी के लिए टिकट चाहते थे, नहीं मिला, थोड़े से अनमने हो गए।
दूसरा, जो ये जो मोहम्मद अनस हैं, इनको जो दूसरे बड़े नेता उस इलाके के, याकूब कुरैशी या फिर शाहिद अखलाक, ये सब कुरैशी बिरादरी के अनस भी हैं, तो उनको इनडायरेक्टली सपोर्ट किया है। तो मेरठ में भी बीजेपी की जीत तय मानी जा रही है। मथुरा राधे राधे जहां कहा जाता है, मथुरा वृंदावन जो मेयर की सीट है, वहां विनोद अग्रवाल हैं बीजेपी के और उनकी जीत तय मानी जा रही है। यही हाल शाहजहांपुर के बारे में भी कहा जा रहा है। शाहजहांपुर में तो बीजेपी ने इस बार खेल ही कर दिया। अर्चना वर्मा को समाजवादी पार्टी ने यहाँ से उम्मीदवार बनाया था और क्या हुआ कि अचानक वो बीजेपी ऑफिस में नजर आई और बीजेपी में शामिल हो गई और बीजेपी के उम्मीदवार बन गई और ठीक ठाक लड़ गई हैं और बहुत मुकाबला उनके खिलाफ नहीं लग रहा है। तो कुल मिलाकर सभी जगहों का अगर हम रिकॉर्ड देखते हैं और सरसरी तौर पर देखें तो ये लग रहा है जो सत्रह मेयर के चुनाव हुए, मतदान हुआ दो अलग अलग फेजों में, उसमें से सत्रह में से सत्रह यानी क्लीन स्वीप। अगर जो लोगों से मैंने बात की उसके आधार पर लग रहा है क्लीन स्वीप क्या कहें, सत्रह में से सत्रह सीट पर एक तरीके से बीजेपी की बढ़त है। एक और फंसी हुई सीट का जिक्र कर लेना चाहता हूं, बरेली का, जहां से बीजेपी से अभी जो मेयर हैं उमेश गौतम, वही चुनाव लड़ रहे हैं। समाजवादी पार्टी ने यहां किसी और को पहले टिकट दिया था, लेकिन आ, समाजवादी पार्टी ने पहले यहाँ से टिकट दिया था संजीव सक्सेना को, और उसके बाद में उनके खिलाफ निर्दलीय जो I S Tomar हैं वो चुनाव लड़ने पहुंच गए और उन्हीं को समाजवादी पार्टी और आरएलडी ने समर्थन दे दिया। ये तोमर साहब पहले भी मेयर रह चुके हैं। निर्दलीय होते हुए भी I S Tomar Umesh Gautam के खिलाफ बड़े मजबूती से लड़ रहे हैं, लेकिन जो हालात हैं, ग्राउंड रियलिटीज हैं, उसकी वजह से अभी भी बताया जा रहा है कि उमेश गौतम का पलड़ा भारी है। एक बड़ा चुनाव था ये दोनों, मतलब निकाय चुनाव जो है, नगर पालिका परिषद, नगर पंचायत और पार्षद के चुनाव में तो एक बात तय मानिए कि इनमें से कई सीटों पर दूसरी पार्टियां बीएसपी, समाजवादी पार्टी, कांग्रेस, आरएलडी, इन सब को भी उम्मीदवार जीतेंगे, अच्छा करेंगे और बीजेपी को थोड़ा नुकसान होगा। नुकसान इन वे मैं ये कह रहा हूं कि कई सारे बागी उम्मीदवार इन सीटों पर उतर गए, उसकी वजह से बीजेपी का प्रॉस्पेक्ट खराब हो गया। पर योगी की अपनी छवि, लॉ एंड ऑर्डर, शहरी इलाकों में देखिए होता क्या है ना, बीजेपी के लिए माना जाता है कि वो अर्बन पॉकेट के वोटर हैं, अर्बन एरिया में उसके समर्थक हैं। तो शहरी इलाकों में बीजेपी वैसे भी मजबूत रही है, बुरे हालात में भी उसके अच्छे खासे वोट मिलते थे। ये एक तरीके से शहरी इलाकों का चुनाव माना जाता है। जो मेयर का होता है वो पाँच लाख से अधिक आबादी वाले जो वोटर होते हैं ना, आ, आ, वहाँ पे मेयर का इलेक्शन होता है। तो एक तरीके से माना जा रहा है कि ये जो 2024 का लोकसभा चुनाव है, जिसमें अब साल भर का भी समय नहीं बचा है, उससे पहले एक बड़ा चुनाव था। जिस तरीके से समाजवादी पार्टी या फिर बीएसपी या कांग्रेस को लड़ना चाहिए था, उस तैयारी से तीनों पार्टियां नहीं लड़ी हैं।